हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम Node.js के file system के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सो Node.js में यदि हमें फ़ाइल के साथ कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करना है, जैसे कि हमें read, write, open, delete files करना है, तो हम एक Node.js का मॉड्यूल होता है एफएस, जो कि बहुत फेमस मॉड्यूल है, जो कि with the help of that we can do multiple operations of the file. So हम इसे इस तरह से देख सकते हैं कि Node.js में हम असिंक्रोनस ऑपरेशन किस तरह से कर सकते हैं फ़ाइल के साथ, और Node.js में हम सिंक्रोनस ऑपरेशन किस तरह से कर सकते हैं फ़ाइल के साथ, और एक प्रॉमिस बेस्ड ऑपरेशन किस तरह से कर सकते हैं। So let's get started with asynchronous operation. So देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि asynchronous operation, so in asynchronous operation में हम इन फाइव ऑपरेशंस को देखने वाले हैं कि एफ एस मॉड्यूल को हमने रिक्वायर किया Node.js की तरफ से और बोला कि हमें रीड करना है, तो फाइल रीड, रीड फाइल का एक फंक्शन होगा, write file, append file, open file, F S unlink file, मतलब डिलीट फाइल। तो चलिए हम देखते हैं पहले F S dot read file की ये किस तरह से काम करता है असिंक्रोनस वे में। सो हम लिखेंगे F S dot read file और इसमें फाइल नेम को दे देंगे, और यह सेकंड पैरामीटर इसका होता है इनकोडिंग। सो हम U T F eight encoding देंगे क्योंकि हमें स्ट्रिंग फॉर्मेट में डेटा को प्रिंट करना है, और यहाँ पर होगा कॉलबैक फंक्शन। सो ये कॉलबैक फंक्शन में हम पहले लिखेंगे एरर। यदि इस फाइल को रीड करने में कोई एरर आती है या ये फाइल एग्जिस्ट नहीं करती है, तब ये एरर को प्रिंट करेगी। ओके, यदि ये फाइल सक्सेसफुली रीड हो जाती है तो हम इस डेटा को यहाँ पर प्रिंट कर देंगे। देखिए अभी क्या हो रहा है कि इस फाइल में test dot T X T file में जो कि हम रीड कर रहे हैं लिखा है हेलो वर्ल्ड। सो यहाँ पर हेलो वर्ल्ड प्रिंट होना चाहिए। देखिए ये हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो रहा है। अब ये जो फाइल ऑपरेशन हो रहा है ये पूरी तरह से असिंक्रोनस हो रहा है। सो जो नहीं जानते हैं असिंक्रोनस के असिंक्रोनस वे के बारे में, उनके बारे में बताना चाहता हूँ कि असिंक्रोनस असिंक्रोनस ऑपरेशंस क्या होते हैं। सो Node.js अभी इस इस ऑपरेशन को एक असिंक्रोनस ऑपरेशन की तरह कर रहा है। सो एक्चुअली Node.js में क्या होते हैं कि मल्टी एक स्मॉल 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 थ्रेड्स होते हैं जो कि किसी डेडिकेटेड टास्क को करने के लिए काम आते हैं। जैसे यदि हमें फाइल ऑपरेशंस करना है तो फाइल ऑपरेशंस के लिए एक डेडिकेटेड थ्रेड होगा, थ्रेड पूल होगा जहाँ पर हम फाइल ऑपरेशन से रिलेटेड चीज़ों को डाल सकते हैं। सो Node.js एक सिंगल थ्रेडेड है। Node.js एक सिंगल सिंगल थ्रेड है, सिंगल थ्रेड है जिसके अंदर सिंगल थ्रेड मतलब इसके अंदर केवल एक बार में एक टास्क होगा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये इफिशिएंट नहीं है टास्क को करने के लिए। सो, ये क्या करता है कि जो भी ऑपरेशंस आपको एग्जीक्यूट करना है वो सिंगल थ्रेड में आते हैं। सो, अभी Node.js के पास जिस तरह से एक इंस्ट्रक्शन आया F S dot read module के रीड फाइल के लिए, तो ये क्या करेगा Node.js की ये टास्क मेरा नहीं है तो मैं इसे एग्जीक्यूट नहीं करने वाला हूँ। तो ये जो है Node JS इस ब्लॉक ऑफ कोड को एफ एस फाइल सिस्टम को दे देगा कि आप इस एफ एस मॉड्यूल को दे देगा, फाइल सिस्टम को दे देगा कि आप इस ब्लॉक ऑफ कोड को ले लीजिए और इसको एग्जीक्यूट कीजिए, और जब तक ये फाइल एग्जीक्यूट हो नहीं हो जाती आप इसे अपना ऑपरेशंस बैकग्राउंड में करते रहिए। और जब ये फाइल ऑपरेशंस हो रहा है so in the same time यहाँ पर जो सिंगल थ्रेड है वो अपना काम स्टार्ट रखेगा। मतलब इसके पास अगर कोई दूसरा इंस्ट्रक्शन आता है तो वो उसे एग्जीक्यूट करना स्टार्ट रखेगा। ये ऐसा नहीं होगा कि जब तक के फाइल रीड हो रही है वो तब तक के इस दूसरे इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट नहीं करेगा। तो हम एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। सपोज मैंने एक एक इंस्ट्रक्शन लिया कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे लिखा बिफोर और इसको लिखा मैंने आफ्टर। सो, होना तो ये चाहिए कि जैसे बिफोर पहले प्रिंट होना चाहिए, फिर डेटा प्रिंट होना चाहिए, फिर आफ्टर प्रिंट होना चाहिए। तो हम देखते क्या होगा। लेकिन इस Node JS में ऐसा होगा कि पहले बिफोर प्रिंट होगा, फिर आफ्टर प्रिंट होगा, फिर डेटा प्रिंट होगा। क्यों? क्योंकि ये एक असिंक्रोनस ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा है। असिंक्रोनस मतलब इंडिपेंडेंट टास्क एक बैकग्राउंड में एग्जीक्यूट हो रहा है। Node JS ने पहले देखा कि ये तो एक प्रिंट स्टेटमेंट है तो मैं इसे प्रिंट कर देता हूँ, और ये एक डेलीगेटेड टास्क है जो कि फाइल सिस्टम को डेलीगेट हो चुका है। सो, इस एक्चुअली ये फाइल जो है यहाँ पर अभी छोटी फाइल है, कुछ बाइट्स की फाइल है, लेकिन रियल टाइम में ये कुछ एमबीज की और कुछ जीबीज की फाइल हो सकती है। सो, इस केस में इस इस ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए इसे कुछ टाइम लग सकता है। लेट से इसे लग सकता है थ्री सेकंड्स का टाइम। सो उन थ्री सेकंड्स के लिए Node JS चाहता है कि मैं ब्लॉक नहीं होना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं अपना ऑपरेशंस परफॉर्म कंटिन्यू करते रहूँ जो मेरे पास आ रहा है। तो इसके पास सपोज ये आफ्टर इंस्ट्रक्शन आया, इसने इसको पहले प्रिंट कर दिया, और इन द सेम वे इसके पास जो भी ऑपरेशंस पहले इसके बाद आते जाएँगे, जैसे देखिए बिफोर आफ्टर, उसके बाद हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो रहा है, मतलब फाइल डेटा प्रिंट हो रहा है। यहाँ पर हम लिख सकते हैं फाइल डेटा ताकि हमें क्लियरिटी मिले कि क्या हो रहा है। देखिए यहाँ पे आया बिफोर, उसके बाद आया आफ्टर, उसके बाद आया file data. In the same way यदि हमारे पास जितने भी इंस्ट्रक्शन यहाँ पर हो गए, सबसे पहले ये नीचे वाले इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो गए, क्योंकि ये एक सिंक्रोनस एक प्रिंट स्टेटमेंट है ओनली। ये ऐसा कोई ऐसा कोई ब्लॉकिंग ऑपरेशन नहीं है। ब्लॉकिंग ऑपरेशन हम उसे ऑपरेशन को कहते हैं जो कि एग्जीक्यूशन को हॉल्ट कर सकते हैं। जैसे कि फाइल सिस्टम एक ब्लॉकिंग ऑपरेशन है, जैसे सीपीयू इंटेंसिव टास्क एक जो ब्लॉकिंग ऑपरेशन हो सकते हैं। यदि हमें यहाँ से कोई एपीआई कॉल करना है नेटवर्क पर तो वो ब्लॉकिंग ऑपरेशन हो सकते हैं। सो जो भी एक ब्लॉकिंग ऑपरेशन होते हैं वो Node JS क्या करता है कि उसे एक डेलीगेटेड थ्रेड पूल में डाल देता है, डेलीगेटेड जगह पर डाल देता है कि आप वहाँ से पहले एग्जीक्यू वहाँ एक बैकग्राउंड में आप एग्जीक्यूट हो जाइए। एग्जीक्यूट होने के बाद जैसे ही आपका काम हो जाता है मुझे तो Node JS को कॉल बैक फंक्शन दे दीजिए। ये ये एक Node JS को एक कॉल बैक फ़ंक्शन मिल जाता है। तो Node JS को ये मिलता है कॉल बैक फ़ंक्शन की मेरा फ़ाइल से रीड करना का काम हो चुका है। तो ये जैसी कॉल बैक फ़ंक्शन मिलता है तो ये Node JS के थ्रेड में आके एग्जीक्यूट हो जाता है। तो आई होप आप समझ चुके होंगे कि किस तरह से असिंक्रोनस ऑपरेशन चलते हैं। So in the same way यदि आप असिंक्रोनस ऑपरेशन को समझ गए तो Node JS is very easy for you. So in the same way हमारे पास सेकंड ऑपरेशन होता है फ़ाइल को राइट करने का। देखिए जैसा कि अब है हमारा F S dot write write file, तो हम उसमें लिखेंगे file data, oh sorry file name and file data. अब इस फाइल में लिखा है हेलो वर्ल्ड, तो इस फाइल में मैं इंडिया लिखना चाहता हूँ। तो इसको किस तरह से लिखेंगे, इस तरह से, और उसमें लिखेंगे हम एक कॉल बैक फंक्शन और यहाँ पर लिखेंगे यदि एरर होगी इस फाइल को रीड राइट करने में तो ये कॉल ये प्रिंट स्टेटमेंट प्रिंट हो जाएगा। अदरवाइज हम एक कंसोल प्रिंट कर सकते हैं कि फाइल राइट सक्सेस। देखिए अब यहाँ पर हमारे इस फाइल में इंडिया आना चाहिए, फाइल राइट सक्सेस हो गया, इस फाइल में देखिए इंडिया आ गया। तो इस तरह से आप असिंक्रोनस ऑपरेशन को कर सकते हैं। और हमारा तीसरा ऑपरेशन हम कर सकते हैं अपेंड फाइल। सो इस राइट फाइल के जगह पर हम लिखेंगे अपेंड फाइल, तो इसमें भी ये पहला पैरामीटर फाइल नेम, दूसरा पैरामीटर फाइल डेटा और तीसरा पैरामीटर कॉलबैक फंक्शन लेता है। यहाँ पर हम सिर्फ मैसेज चेंज कर देंगे। तो देखिए अब इंडिया के बाजू में मल्टीपल इंडियाज स्ट्रिंग प्रिंट होना चाहिए। देखिए ये इंडिया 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 आ रहा है, तो ये एक अपेंड फाइल वाला ऑपरेशन होता है। उसके बाद एक ऑपरेशन होता है फाइल ओपन, मतलब यदि हमें ऐसा कुछ काम करना है कि हमें फाइल को ओपन करना है और उसके बाद कुछ ऑपरेशन करना है, तो Node.js में इसके लिए एक अलग से फंक्शन है जिसका नाम है एफ एस ओपन। और इस ये पहला पैरामीटर ये भी फाइल नेम लेता है और दूसरा पैरामीटर ये लेता है मोड, मतलब आपको फाइल को किस मोड में ओपन करना है, और उसके बाद ये लेता है कॉल बैक फंक्शन। और ये कॉल बैक फंक्शन में सेकंड पैरामीटर होता है file descriptor. So file descriptor denote करता है एक इंटीजर वैल्यू को। यदि एक इंटीजर वैल्यू रिटर्न होती है इसका मतलब फाइल सही वे में ओपन हुई है। आप इस एफ डी रेफरेंस को आगे फाइल को रीड करने में यूज़ कर सकते हैं। तो हमारे पास ये हो जाएगा एरर, यदि एरर आएंगे तो एरर ब्लॉक को प्रिंट कर देंगे। ये अभी फाइल हम रीड मोड में ओपन करने की कोशिश कर रहे हैं और इस फाइल को हम उसको रीड करेंगे असिंक्रोनस वे में। तो यहाँ पर डालेंगे हम फाइल नेम की जगह एफ डी फाइल डिस्क्रिप्टर, क्योंकि ये इस फाइल का रेफरेंस है। और यहाँ पर डालेंगे इनकोडिंग यू टी एफ एट, और ये तीसरा पैरामीटर जो रहेगा इसका कॉलबैक फंक्शन रहेगा, इसमें डेटा या एरर आ सकता है। सो यहाँ पर हम लिखेंगे console dot log and read file success और यहाँ पर डेटा को लिखेंगे। देखिए यहाँ पर डेटा इंडिया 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 आना चाहिए। देखिए ये इंडिया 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 डेटा आ रहा है। इसका मतलब फाइल जो ओपन हुई है वो रीड मोड में ओपन है, ओपन हुई है। इन द सेम वे इसके अंदर मल्टीपल मोड्स होते हैं, write mode, read plus mode, write plus mode. तो हम उस उन मोड्स को यहाँ पर देख सकते हैं। जैसा कि राइट मोड तो open a file for reading, यदि ये फाइल अवेलेबल नहीं होंगी तो ये एक्सेप्शन को रिटर्न करेगा। सो ये एरर ब्लॉक में आएगा। यदि एक और ऑपरेशन होता है R plus open file for reading and writing, reading and writing both purpose के लिए हम फाइल को ओपन कर सकते हैं। यदि फाइल नहीं होगी तो एक्सेप्शन रिटर्न करेगा। आर एस मतलब open file for read in a synchronous mode, R W ये राइट मोड में वो फाइल को ओपन करने के लिए यूज़ किया जाता है। यदि डब्ल्यू मोड में क्या होता है कि राइट मोड में फाइल को ओपन करने के लिए यूज़ किया जाएगा, यदि फाइल एग्जिस्ट नहीं होगी तो ये फाइल को क्रिएट कर देगा। ओके, यदि एग्जिस्ट होगी तो उसे ट्रंक ट्रंकेट कर देगा। In the same way W plus read and reading and writing के लिए यूज़ किया जाता है। सो, इस मोड्स को हम मल्टीपल तरीके से यूज़ कर सकते हैं। सो, ये हो गया हमारा एफ एस ओपन। यदि हमारी जो फाइल है इस फाइल को हमें डिलीट करना है प्रोग्रामेटिकली तो हम लिख सकते हैं एफ एस डॉट अनलिंक और ये पहला पैरामीटर लेता है लेता है फाइल नेम और दूसरा पैरामीटर लेता है कॉलबैक फंक्शन। सो इसका रिजल्ट यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर हम लिख सकते हैं यदि एरर आती है इस फाइल को, यदि ये फाइल इसको नहीं मिलती है तो एरर को प्रिंट करेंगे, अदरवाइज हम यहाँ पर कंसोल प्रिंट कर सकते हैं कि फाइल डिलीटेड सक्सेस। ओके, देखिए यहाँ पर फाइल डिलीटेड सक्सेस हो चुका है। अब हम देखते हैं synchronous operation of file system. So उसके लिए हम यहाँ पर जाते हैं और देखिए हमने फिर से एफ एस मॉड्यूल को रिक्वायर किया और हम इतने ऑपरेशंस को, सॉरी मैंने यहाँ पर असिंक्रोनस लिख दिया, सिंक लिखना चाहिए, इतने ऑपरेशंस को परफॉर्म करने वाले हैं। सो ये जो जो भी ऑपरेशंस है वो सिंक्रोनस ऑपरेशन है। जि, जिस तरह से हमारी जो ट्रेडिशनल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में होता है, पी एच पी में, डॉट नेट में, जावा में, जो कि स्टेप बाय स्टेप एग्जीक्यूशन करते हैं और कितने भी यदि कोई ऑपरेशन कितना ही ब्लॉक ऑपरेशन हो तो वो तब तक नेक्स्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगा तब जब तक कि फर्स्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगा। सो इन द सेम में हमारे पास Node JS में भी ये फैसिलिटी है कि हम इस तरह से इसको सिंक्रोनस रीड भी कर सकें, लेकिन इसको बड़े ही ध्यान से यूज़ करने की ज़रूरत है कि जहाँ पर हमें ज़रूरत है वहीं पर हमें यूज़ करना चाहिए। मतलब जहाँ पर यदि स्मॉल फाइल है, फाइल की साइज़ छोटी है और हमको वो फाइल को रीड करना है तो उस जगह पर हम इस एफ एस सिंक ऑपरेशंस को कर सकते हैं। तो इसको किस तरह से यूज़ करते हैं कि यदि हमारे पास एक एक डेटा नाम का वेरिएबल लेंगे जिसमें हम जो डेटा है फाइल का डेटा उसको असाइन करेंगे। तो F S dot read file sync, ये पहला पैरामीटर फाइल नेम लेगा और दूसरा encoding, so U T F eight encoding दे देंगे और कंसोल डॉट लॉग करके हम इसको देखेंगे कि यहाँ पर डेटा क्या है। तो हमारी हमारी फाइल जो है वो टेस्ट टेस्ट हेलो वर्ल्ड है फाइल में। तो यहाँ पर जैसे हम इसको प्रिंट करेंगे सो यहाँ पर हेलो वर्ल्ड आना चाहिए। देखिए नोड हेलो वर्ल्ड जैसा आपको दिख रहा है ये कि देखिए हेलो वर्ल्ड आ चुका है। इस तरह से हमारे पास दूसरा ऑपरेशन है जिसमें हम फाइल को फाइल में राइट कर सकते हैं। सो राइट किस तरह से करेंगे, सिंपल है, राइट फाइल सिंक और इसमें हमें डेटा जो देना है वो डेटा को दे सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर इंडिया को ऐड करना चाहते हैं तो अब यहाँ पर हेलो वर्ल्ड हट जाएगा और स्लैश एन मतलब नई लाइन पर इंडिया आ जाएगा। तो आप देखिए इस फाइल में यदि मैं अब यहाँ पर मैं प्रिंट लिख सकता हूँ कि राइट सक्सेस इस तरह से लिख सकता हूँ। और इस फाइल को ऑब्जर्व करिए, जैसा यहाँ पर पहले हेलो वर्ल्ड था, अब यहाँ पर इंडिया आना चाहिए। देखिए यहाँ पर इंडिया आ गया और मैं जितनी बार इसको रन करूँगा यहाँ पर इंडिया आते, यहाँ पर हमेशा वन टाइम इंडिया आएगा क्योंकि ये ओवरराइट कर रहा है एग्जिस्टिंग जो आउटपुट है उसको ओवरराइट करता है। राइट के अंदर वो वो होता है ओवरराइड होता है। अब यदि मैं यहाँ पर अपेंड लिख दूंगा, append file append file sync, तो यहाँ पर ये क्या करेगा, जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डेटा है उसे वैसे की वैसे रहने देगा और जो नई लाइन पर डेटा को इंसर्ट करेगा। जैसे यहाँ पर देखिए node index dot J S लिखा अपेंड सक्सेस, तो नया इंडिया एक नई लाइन पर आ गया। देखिए जितनी बार मैं इसको रन करूँगा नई लाइन पर डेटा अपेंड होगा। तो ऐसी जगह जहाँ पर हमें डेटा को अपेंड करवाना है कंटिन्यूसली, तो उस जगह पर हम अपेंड फाइल सिंक फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। और जिस तरह से हमने ओपन फाइल को देखा था सिंक्रोनस में, उस तरह से हम ओपन सिंक भी कर सकते हैं। मतलब फाइल को ओपन करना है, ये फाइल अब पहले पैरामीटर फाइल नेम और किस मोड में ओपन करना है, रीड मोड में। तो ये रिटर्न करता है हमें फाइल डिस्क्रिप्टर। फाइल डिस्क्रिप्टर मैंने जैसे कि बताया एक इंटीजर रिटर्न करता है। यदि ये इंटीजर रिटर्न कर रहा है तो इस इंटीजर रेफरेंस को लेकर हम फाइल को रीड कर सकते हैं। सो किस तरह से कर सकते हैं, तो फाइल का डेटा जो भी रीड करेंगे वो डेटा ऑब्जेक्ट में डेटा सॉरी वेरिएबल में आ जाएगा। तो लिखेंगे F S dot read file sync और ये एफ डी को डालेंगे। Instead of passing file name will pass F D file descriptor because we are opening file in read mode. आप ये देख सकते हैं यहाँ पर मैं रीड मोड में ओपन कर रहा हूँ। अगर मैंने इस फाइल को रीड मोड में ओपन किया तो इसमें मैं राइट नहीं कर सक-, कर सकता।
तो इसका सेकंड पैरामीटर जो रहता है वो इनकोडिंग रहता है। हम यहाँ यू टी एफ एट लिख रहे हैं। अब इसको मैं बोलूँगा कि ओपन इन रीड और यहाँ पर डेटा हम प्रिंट करना चाहते हैं कि जो भी डेटा आया उसे प्रिंट कर दे। तो देखिए ये डेटा प्रिंट हो रहा है, इसका मतलब ये फाइल रीड मोड में ओपन हुई है। तो जिस तरह से हमने देखा था कि इसमें भी मल्टीपल ऑपरेशंस होते हैं, रीड, आर प्लस मतलब रीड एंड राइट, ये सब सिंक्रोनस ऑपरेशन में भी हो सकते हैं। सो ये सभी मोड में हम फाइल को ओपन कर सकते हैं इन सिंक्रोनस मैनर आल्सो। और इन द सेम वे यदि हमें फाइल को, अब हमने फाइल बना लिया टेस्ट डॉट टी एक्स टी, उसको डिलीट करना है सिंक्रोनस वे में, तो हम इसमें जस्ट एक सिंपल है कि अनलिंक सिंक एक फंक्शन है और इसमें मैं लिख दूंगा डिलीट, यदि यहाँ पर लिखा मैंने डिलीट सक्सेस, और ये एक ही पैरामीटर लेता है जिसमें फाइल नेम होता है। तो देखिए आप जो ये फाइल दिख रही है, ये फाइल आपको दिख रही है, ये देखो, तो यहाँ पर मैं जैसे ही फंक्शन को रन करूँगा ये फाइल डिलीट हो जाना चाहिए। ये देखिए डिलीट हो गई, इसका मतलब क्रॉस आ गया ना, डिलीट हो गई इस ये file. In the same way जो तीसरा तरीका है प्रॉमिस बेस्ड ऑपरेशन का फाइल में, सो नए जो Node JS का वर्जन आया है उसमें you know Node JS ने प्रॉमिस बेस्ड ऑपरेशन को सपोर्ट किया है। तो इसमें क्या होता है, प्रॉमिस बेस में हमें इसके लिए प्रॉमिस बेस्ड ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए एफ एस प्रोमिसेस एक मॉड्यूल को रिक्वायर करना होता है, जिसमें हम, जिसमें ये प्रॉमिस रिटर्न करता है। जिसने जावास्क्रिप्ट पढ़ा होगा उसे ये पता होगा कि प्रॉमिस क्या है। सो, इसके लिए हम क्या करेंगे, एक फंक्शन लिख लेंगे फू नाम का, ओके, एंड इस फंक्शन को हम डायरेक्टली यहीं से कॉल करवा देंगे, ठीक है। अब इसे हमें इस फंक्शन के थ्रू हम या चाहते हैं कि एफ एस प्रॉमिस के थ्रू हम फाइल को रीड करें, तो ये test dot T X T नाम की फाइल को रीड करें, तो इसके लिए हम इसको रिस्टोर कर लेते हैं कंट्रोल एस करके, तो फाइल हमारी आ गई है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि और ये जो है ये प्रॉमिस को रिटर्न, रिटर्न करता है, तो इसके लिए हम असिंक, असिंक लिख दिए, जो कि जिसको हम अवेट के थ्रू रिजॉल्व कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे लिखेंगे data F S promise dot read file, इसमें फंक्शन का नाम रीड फाइल होगा और जिसमें पहला पैरामीटर ये लेंगे फाइल नेम एंड दूसरा parameter same U T F encoding same, but हम इसको एफ एस प्रॉमिस module से कॉल कर रहे हैं और ये जो रिटर्न करेगा ये प्रॉमिस रिटर्न करेगा। अभी आप मैं आपको बताता हूँ कि प्रॉमिस कैसे रिटर्न करेंगे। जब तक हम इसे रिजॉल्व नहीं करेंगे तब तक ये डेटा देगा नहीं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं डेटा, तो यहाँ पर डेटा नहीं प्रिंट होगा, यहाँ पर एक पेंडिंग स्टेट प्रिंट होगी, आप देख सकते हैं।
देखिए ये पेंडिंग स्टेट प्रिंट हो रही है। इसका मतलब ये है कि ये जो फंक्शन ये रिटर्न किया है, ये फंक्शन ने, इस पूरे फंक्शन ने एक प्रॉमिस को रिटर्न किया है इसके अंदर। अब इस प्रॉमिस को रिजॉल्व करना है तो या तो हम देन के थ्रू रिजॉल्व करें, इस तरह से जो हम लिखते हैं ट्रेडिशनल जो प्रॉमिस को रिजॉल्व करने का तरीका देन, या यहाँ पर हम अवेट कीवर्ड का यूज़ कर सकते हैं, अवेट। सो जैसे ही मैंने अवेट कीवर्ड का यूज़ करा तो ये प्रॉमिस रिजॉल्व हो जाएगा और इसमें डेटा आ जाएगा। ठीक है, देखिए इंडिया इंडिया आ गया। इसे हमें और फुल प्रूफ बनाने के लिए हम इसको ट्राई और कैच ब्लॉक में लिख सकते हैं। ट्राई में हम वो कोड डालेंगे जो कि जिसमें एरर आने के चांसेस है, तो यहाँ पर हमने डाल दिए, हाँ इसमें एरर आने के चांसेस है क्योंकि हो सकता है कि फाइल अवेलेबल ना हो, फाइल रीड हमको रीड एक्सेस ना हो या फाइल के अंदर और कोई प्रॉब्लम हो, तो इस केस में हम क्या करेंगे कि कैच ब्लॉक में एरर को प्रिंट करवाना चाहेंगे। तो इस केस में ये फुल प्रूफ हो जाता है। सेम रिजल्ट देना चाहिए इसने, देखिए रिजल्ट। तो इस तरह से जो एफ एस प्रॉमिस module है Node JS का, ये भी पूरे सेम ऑपरेशन हमको परफॉर्म करने की परमिशन देता है, जैसे कि एफ एस के अंदर जितने ऑपरेशन है सब, लेकिन ये, ये एक प्रॉमिस बेस्ड लाइब्रेरी है। तो ये हर एक फंक्शन के लिए प्रॉमिस रिटर्न करेगा जिसे हमें देन के थ्रू या तो अवेट कीवर्ड के थ्रू उसे रिजॉल्व करना पड़ेगा। तो इसमें भी हम पूरे ऑपरेशन सब ऑपरेशन कर सकते हैं। F S promise dot write read file, F S promise dot like इस तरह से राइट फाइल, इस, इसके अंदर सिंक नहीं होगा, अब इसके अंदर सिंक नहीं होगा, नॉर्मल रहेगा ये, बट ये रिटर्न करेगा promise. Write file, append file, open file, unlink file, same operation we can perform. So now you can do a practice uh, with fs promise of uh, the further uh, operations like write, append and unlink, open. So I hope uh, you learned a lot in this uh, video, and if you find any problem, any issue while performing this operation of file system, please let me know in the comment. Thank you for watching.